वर्तमान समय में प्रबंधकीय क्षमता और दक्षता का पूर्णतः असेसमेंट करने के लिए, उसका आकलन करने के लिए बहुत सारे टूल मार्केट में हैं। लेकिन एक किसी भी व्यक्ति की क्षमताओं का, दक्षताओं का, कुशलताओं का, उसकी कॉम्पिटेंसीज का असेसमेंट करने के लिए भी बहुत सारे टूल मार्केट में हैं। उनमें से एक प्रमुख टूल है 360 Degree Feedback System, कि लोगों से चारों तरफ से, उसके peers से, उसके बॉस से, उसके सबॉर्डिनेट से और उससे खुद से, चारों से यदि हम कोई चीज डेटा कलेक्ट करके और उसका एनालिसिस करके उसकी फीडबैक यदि एम्प्लॉय को देते हैं तो वह वर्तमान में 360 Degree Feedback System कहलाता है। क्योंकि कोई भी व्यक्ति अपने बारे में क्या सोचता है, उसके peers क्या सोचते हैं, उन दोनों में काफी डिफरेंस होता है। आज कस्टमर के लिए बहुत सारे सर्वे हैं कि हमारे प्रोडक्ट के बारे में क्या सोचते हैं। ऐसे ही जो प्रोग्रेसिव मैनेजर्स हैं, जो एग्जीक्यूटिव्स हैं, वो अपना हर पाँच साल में एक three degree, 360 Degree Feedback System अपनी टीम से, अपने peers से, अपने बॉस से, अपने सबॉर्डिनेट से और स्वयं से इकट्ठा करते हैं और अपनी कमियों को, जो उनकी कुशलताओं में, दक्षताओं में, कॉम्पिटेंसी में, स्किल सेट में कमी होती है, उस पर वो सीरियसली काम कर आगे बढ़ने के प्रयासरत रहते हैं। इसीलिए यह हाईली पॉजिटिव टूल है और जो इसको यूज करते हैं उसको बहुत बड़ा बेनिफिट अपने जीवन में पर्सनल और प्रोफेशनल दोनों में होता है। 360 degree system is a process which employees receives confidentially. यह ओपन नहीं होता, कॉन्फिडेंशियली होता है, बिना नाम के होता है, केवल peers हैं या सबॉर्डिनेट हैं या बॉस हैं, केवल ये लिखना पड़ता है और उस फीडबैक को सिस्टमेटिकली, प्रोफेशनली एनालाइज किया जाता है और तब वह उस व्यक्ति को डायरेक्टली, कॉन्फिडेंशियली और पॉजिटिवली दी जाती है, ताकि वह अपना विकास करने में यह पता कर सके कि किस एरिया में मुझे विकास सबसे ज़्यादा करना है या मेरी फ्यूचरिस्टिक कॉम्पिटेंसीज में कौन-कौन चीज़ बाधक है जिनको मैं दूर करूं, नहीं तो मेरा आने वाला प्रमोशन रुक जाएगा, या मेरे काम करने में मुझे मेरा परफॉर्मेंस बेटर करने में वो बैरियर्स की तरह काम कर सकती हैं। तो यह एक इंपॉर्टेंट टूल आज बहुत प्रचलित हो चला है। जो लोग इस टूल को यूज करते हैं वो उसके प्रोज एंड कॉन्स दोनों को अच्छी तरह समझते हैं। इसका लाभ भी है और कई बार यदि इसका अनप्रोफेशनल वे में यूज कर लिया गया तो इसका नुकसान भी है। इसके फायदे क्या हैं? Provides feedback to the employee from a variety of sources. वो तीन सोर्स से इंफॉर्मेशन देता है, बॉस से, आपके पीयर्स से, आपके सबॉर्डिनेट से, कई बार आपके और स्टेक होल्डर से भी लोग फीडबैक ले लेते हैं। नंबर दो, develop and strengthens team work and accountability. यह इसका बहुत बड़ा बेनिफिट है कि यह एक टीम में अपनी कमियों को यदि दूर करेंगे, आपको सिस्टमेटिकली बताया जाता है, उसके लिए आपको मेंटरिंग, कोचिंग, डेवलपमेंटल एक्टिविटीज, आपकी ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंटल रिसोर्सेज आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। बहुत सारे लोग ट्रेनिंग पर भेजे जाते हैं, बहुत सारे लोगों को बुक पढ़ने के लिए खरीद करके दी जाती हैं, बहुत सारे लोगों को कुछ और सपोर्ट दी जाती है। नंबर तीन है reveals specific career development areas. यह आपको यह भी बताता है कि आप वर्तमान में जिस एरिया में काम कर रहे हैं इसके अतिरिक्त आपका पैशन या आपका झुकाव किधर की तरफ है वह भी आपको समय रहते हुए पता चल जाता है। अब इसका कॉन्स क्या है, नुकसान क्या क्या है, इसका another side of the coin क्या है। Focus on the employees weakness, जहां लोग नेगेटिव लोग बात करते हैं या पॉजिटिव नहीं होते हैं, वो उसकी वीकनेसेस को ढूंढने में लग जाते हैं कि इसमें यह गलती है, इसमें यह गलती है। जबकि इस टूल का बेनिफिट ये है कि उसकी स्ट्रेंथ क्या है, उनको कैसे मजबूत करें, जो वीकनेस है उनको कैसे कंट्रोल या रिमूव करें। दूसरा, उसकी शॉर्टकमिंग्स क्या है, उनकी स्ट्रेंथ को नहीं देखते। यह एक कल्चरल सब्जेक्ट है। नंबर दो, इसका और एक बड़ा नुकसान है, provide feedback from unexperienced raters. जिन लोगों को 360 Degree Feedback क्या है, इनमें कैसे असेस करना है, किन किन चीज़ों को फोकस करना है, किस तरह के एग्जाम्पल देने हैं, किन किन एक्टिविटीज को लेना है। One event can not be the habit of the person, एक इवेंट को छोड़ देना है, जो कंसिस्टेंट बिहेवियर नजर आता है उसको कैप्चर करना है। तो वो इन चीजों को अनएक्सपीरियंस लोग उल्टा कर देते हैं। नंबर तीन, requires large degree of data collection. इसमें बहुत सारे जो स्टेक होल्डर्स हैं वो पीयर्स हैं, सबॉर्डिनेट हैं, बॉसेज हैं, वो नंबर में बहुत ज़्यादा होते हैं। उन सबको सिस्टमेटिकली कलेक्ट करना, उन सबको कोलेट करना, उनको एनालाइज करना, ये एक बहुत बड़ी प्रक्रिया है जहाँ इसमें शॉर्टकट मार दिए जाते हैं या उसका असेसमेंट गलत कर दिया जाता है, वहाँ इसके नुकसान अधिक हो जाते हैं। यदि आपको इन चीज़ों की आवश्यकता है अपने यहाँ, तो इनको बहुत सारे टूलों से असेस कर सकते हैं। स्पाइडर चार्ट आज की डेट में बहुत पॉपुलर है, जिसमें आप जितनी चाहें जितनी स्किल सेट उसकी असेस कर सकते हैं। जैसे इस चार्ट में हमने जो एग्जाम्पल लिया है उसमें इन छह चीजों को, पाँच चीजों को पकड़ा है। Number one, leadership skill, communication skill, cooperation, social intelligence, motivation, independent. वह सेल्फ से भी ली है, manager से भी ली है, पीयर से भी ली है और उसके सबऑर्डिनेट से भी इकट्ठी कर सकते हैं। इसमें जितने चाहे स्टेक होल्डर्स ले सकते हैं और इसमें हमेशा गैप मिलता है। दूसरा है डायरेक्ट असेसमेंट सेंटर्स, जिसको डीएसी कहते हैं, जिसमें एक प्रोफेशनल बॉडी होती है। वो आप उन चीज़ों को ये डेटा इकट्ठा करके दे दीजिए, वो उसको एनालाइज करके आपको बता देंगे, क्योंकि इसके लिए एक स्पेसिफिक स्किल का होना आवश्यक है। मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि इस तरह की काम मेरी ऑर्गेनाइजेशन करती है। यदि आपको अपने यहाँ इस तरह की कभी आवश्यकता है, जो एचआर की प्रोसेसेस में या आपके अन्य प्रोसेसेस में कुछ सर्वे कराने हैं या कुछ इस तरह की डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ में आपको आउटसाइडर्स की सपोर्ट लेनी है, तो यह संस्था वीके डायनेमिक लीडरशिप सेंटर, जिसका फ़ोन नंबर, ईमेल यहाँ दिया हुआ है, यह काम करती है। इन्हें लिख सकते हैं, आप बात कर सकते हैं। मैं आगे आपको यह बताना चाहता हूं कि 360 Degree Feedback सर्वे के मेजर्स क्या-क्या हैं। सबसे पहला है 360 degree feedback measures, behaviours and competencies. केवल इसमें दो ही चीजें आपको मेजर करनी है, उसका बिहेवियर क्या है, क्योंकि बिहेवियर एक दिन से नहीं होता। One instance, one incident can not be the behaviour consistently. दूसरा, उसकी कॉम्पिटेंसीज क्या क्या है, ये दो चीजें असेस करने में मदद मिलती है। नंबर दो है 360 degree assessment provide feedback on how others perceive an employee. वो आपके बारे में कैसा सोचते हैं, उनकी परसेप्शन आपके बारे में क्या है। And perception plays a very big role. मैंने लोगों का कैरियर बनते भी और मैंने कैरियर बिगड़ते बहुत जगह इस परसेप्शन की वजह से देखा है। इसीलिए लोग कई बार अपने कंपटीटर की गलत परसेप्शन सोसाइटी में अपने किसी माध्यम से क्रिएट कराने की बहुत बार कोशिश करते हैं। दूसरा है 360 degree feedback addresses the skill such as list लिसनिंग, प्लानिंग, गोल सेटिंग और बहुत सारे। कुछ लोग इस पर वैल्यू सिस्टम को भी, इथिक्स को भी असेस करने की कोशिश कर लेते हैं। नंबर चार है, a 360 degree evaluation focus on subjective areas, team work, character, leadership effectiveness और बहुत सारे तरीके हो सकते हैं जिनको आप यहाँ असेस कर सकते हैं। तो ये इन चीजों को असेस करती है। अब इसमें क्या असेस आपको नहीं करना चाहिए, जो लोग असेस करते हैं यहाँ ये सिस्टम लड़खड़ा जाता है। नंबर वन, लोग 360 degree is not the way to measure the employee performance. उसके लिए पीएमएस अलग सिस्टम है, उससे मेजर कीजिए, यहाँ परफॉर्मेंस मत मेजर कीजिए। लोग उसकी पीएमएस को ध्यान में रखकर, परफॉर्मेंस मैनेजमेंट सिस्टम को ध्यान में रखकर ही लोग उसकी रेटिंग कर देते हैं। नंबर दो, 360 degree feedback is not the way to determine whether the employee is meeting basic job requirement or not. यह जॉब इवैल्यूएशन प्रोसेस का या आपके जो पोस्टिंग ऑन द जॉब है उन चीजों के बेस पर नहीं असेस होना चाहिए। उसके लिए अलग टूल्स हैं, उनको यूज कीजिएगा। और यह मत देखिएगा कि यह मेरा आदमी इस जॉब की रिक्वायरमेंट को पूरा करना है नहीं करना, उसके लिए अलग टूल है। लेकिन लोग यहाँ यह भी असेस करने की कोशिश करते हैं, एक ड्रॉबैक है। नंबर तीन, 360 degree feedback is not focused on basic technical job specific skills. तो यह टेक्निकल को नहीं, यह केवल बिहेवियरल कॉम्पिटेंसीज और आपकी जो बिहेवियर है, कंडक्ट है, उसको मेजर करने का इंपॉर्टेंट टूल है, ना कि टेक्निकल स्किल को। इसीलिए आपको टेक्निकल स्किल, कंसेप्चुअल स्किल और ह्यूमन स्किल, तो ये बॉदर करता है कंसेप्चुअलाइजेशन पर या ह्यूमन स्किल्स पर, टेक्निकल स्किल्स इससे मेजर नहीं करनी है। नंबर चार, 360 degree feedback should not be used to measure strictly objective things such as attendance. वो तो डेटाबेस है, डेटा से उठाइए, सेल्स कोटा, तो जहाँ आपका डेटा ऑथेंटिक है वहाँ इन चीजों को यूज नहीं करना है। वहाँ आपके और tools and tackles methods market में अवेलेबल है, लेकिन कुछ लोग जो अनएक्सपीरियंस हैं इन सबको मिक्स कर देते हैं और इस प्रोसेस का बेनिफिट की जगह लॉस हो जाता है। आइए अब बात करते हैं 360 Degree Feedback को कौन कब कैसे कहाँ दे सकता है, ये इसके क्या फायदे हैं। तो इसकी पाँच बड़ी बातें मैं आपके साथ करूँ।
इंक्रीज सेल्फ अवेयरनेस, यह आदमी को अपनी अवेयरनेस बढ़ाने में मदद करता है। दूसरा, मल्टीबैक मल्टीपल Feedback हैं तो आपको तरह तरह की लोगों की परसेप्शन आप तक पहुँच जाती हैं। यह लोगों के आपके बारे में बायसनेस को खत्म करने में मदद करता है। एम्प्लॉय अपनी स्किल डेवलप कर सकता है और यह मेजर करता है वाट नहीं हाउ. इसीलिए ना तो इसमें वाई की चर्चा करनी है और ना वाट की चर्चा करनी है, हाउ को मेजर करता है। तो इसीलिए इन चीजों को जानना समझना हम सबके लिए आवश्यक है। नंबर छह पर बात करता है ये इम्प्रूव्ड वर्क रिलेशनशिप। यदि आपको पता है कि मेरे बारे में कौन कैसे सोचता है तो आप पहले से बहुत सावधानी पूर्वक अपने काम निकालने के लिए अपने हिसाब से अपनी स्ट्रेटजी डिजाइन कर सकते हैं। नंबर सात, क्रिएट्स ओपन कल्चर। सबके बारे में आपको सब कुछ पता है तो ओपननेस ऑर्गेनाइजेशन में आपके वर्क सिस्टम में बढ़ जाती है। नंबर आठ, कस्टमर रिलेशनशिप बहुत इंप्रूव कर जाता है। नंबर नौ, एनहांस्ड परफॉर्मेंस। जब ये सब चीजें वीकनेसेस दूर हो जाती हैं, स्ट्रेंथ बढ़ जाती है तो आपकी परफॉर्मेंस बहुत बढ़ जाती है। मैंने एक आदमी को अपने वर्क एरिया में अब इस टूल से अपने बिहेवियर को आमूलचूल परिवर्तन करते हुए देखा है। उसने एक साल में अपनी दो हैबिट्स को जो पहले बहुत थी उनको मिनिमाइज कर दिया और जो नई हैबिट डेवलप करनी थी उसने डेवलप की। उसके लिए उसने कंपनी से या ऑर्गेनाइजेशन से मेंटर और कोचिंग की मदद ली, खुद स्टडी की, खुद उस पर रोजाना प्रैक्टिस की। तो यह परफॉर्मेंस बढ़ाने का या नेक्स्ट लेवल पर अपनी कॉम्पिटेंसी डेवलप करने का एक प्रमुख टूल है। नंबर दस, क्रिएट्स ओपन कल्चर। तो जो हमने पहले भी कही कि आदमी की भी और ऑर्गेनाइजेशन की भी दोनों कल्चर को यह ओपन कर देता है। नेक्स्ट बात करते हैं कि इसके सात रीजन हैं कि ये फेल क्यों हो जाती है। इस प्रोसेस को बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस करती हैं, बहुत सारे सीनियर बॉस ही इसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं क्योंकि वो अपनी वीकनेसेस को जग उजागर नहीं करना चाहते। और कमी किसी में नहीं है, ऐसा कोई भगवान ने इंसान नहीं बनाया जिसमें कमियाँ ना हो। तो कुछ लोग उनको स्वीकार कर ठीक करने की कोशिश करते हैं और कुछ लोग उनको अपनी पोजीशन से या अपने टेरर से दबाने की कोशिश करते हैं। तो यह प्रोसेस क्यों फेल हो जाती है, उन सात बातों पर बात करते हैं। नंबर वन है the employer does not get involve और underestimate the programme's importance. जो 360 Degree Feedback System है, एम्प्लॉयर ही उसके प्रोसेस को, क्योंकि उसकी अपनी खामियाँ खुल जाने की कोशिश रहती है, क्योंकि ये बॉटम लेवल का तो होगा नहीं, बहुत कॉस्टली प्रोसेस है, तो ये अधिकतर सीनियर लोगों की होती है या उन लोगों की होती है जिनको हम फास्ट प्रमोशन देना चाहते हैं, जो हमारे टैलेंट पूल के मेंबर हैं। यह उन लोगों के लिए बहुत अच्छा टूल है। तो उनको अपने कुछ जहाँ लूपहोल्स होते हैं उनको दबाने के लिए वो इसमें इन्वॉल्व नहीं होते हैं। नंबर दो, ignoring the strength and only focusing the weakness. कभी-कभी इस सिस्टम से लोग किसी को दबाने के लिए या उसकी खामियाँ ढूँढने के लिए टूल को प्रयोग करते हैं, वह गलत है। जबकि यह स्ट्रेंथ क्या है और उनका हम पोटेंशियल उसमें कितना है, उसको डेवलप कर उसको सही जगह कैसे यूज कर सकते हैं, यह होना चाहिए। नंबर तीन है, there is a follow up plan, it only happen once. इसका फॉलो अप टूट जाता है। इस प्रोसेस का सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक है वो ये है कि इस Feedback System में कंसिस्टेंट फॉलोअप चाहिए, इंटरमिटेंटली, सिस्टमेटिकली, कितना इंप्रूवमेंट हुआ, कितने हुआ, कितना नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ, क्या हर्डल्स आ गए, क्या बैरियर्स आ गए। इसीलिए मेंटर और कोच इन चीजों में बहुत मदद करते हैं। यदि उनके सामने आपका 360 degree performance appraisal system with instance होता है तो वह आपकी बहुत मदद कर सकते हैं। और यदि आपको अपनी कोचिंग चाहिए तो उसमें यदि आपको फास्ट ग्रोथ करनी है तो यह अप्रेजल या फीडबैक का प्रोसेस भी कंप्लीट कर लेना बेहतर होगा। नंबर तीन है, क्वेश्चंस are to वेग। कुछ लोग ऐसे क्वेश्चंस डालते हैं जिनका मीनिंग डबल निकलता है, वेग होते हैं, तो प्रोसेस फेल हो जाती है। लैक ऑफ कॉन्फिडेंशियलिटी, कुछ लोग इसकी कॉन्फिडेंशियलिटी ब्रेक कर देते हैं जिससे लोगों के रिलेशनशिप ब्रेक हो जाते हैं। उसने ऐसा कहा था, उसने ये कहा था, उसने फीडबैक दी होगी, इसमें गैस भी बहुत चलते हैं, तो यह एक इसका बड़ा ड्रॉबैक है। लैक ऑफ इंफॉर्मेशन, लोग ठीक से इंफॉर्मेशन नहीं देते हैं, डरते हैं कहीं लीक कर गई, तो इसमें ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, तो वह यदि कहीं मिस हो जाता है तो ये प्रोसेस फेल हो जाती है। नंबर नेक्स्ट है नो फॉलो अप प्लान। इसका यदि प्लान नहीं बना फॉलो अप को तो भी ये प्रोसेस फेल हो जाती है। तो ये उस प्रोसेस को डेवलप करने के प्रिकॉशंस हैं। इन एरियाज में आपको पहले से ध्यान रखना है ताकि मेरी प्रोसेस कहीं डिरेल ना हो या फेल ना हो। तो इस प्रोसेस से आप अपने आप को बढ़ा सकते हैं, समझ सकते हैं। आज इस वीडियो में इतना ही। आपको मैं आशा करता हूं कि मेरे वीडियो पसंद आ रहे होंगे। आप इन्हें अपने मित्रों को, अपने साथियों को, अपने को वर्कर्स को, अपने टीममेट्स को भेजिए ताकि वो इन सबको समझ सकें, बेनिफिट ले सकें। आपका मेरे को लिखने का और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने का बहुत बहुत धन्यवाद।